हेलो, नमस्कार। आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ, वो मैंने पहले बचपन से बताता हूँ, है ना? जब मैं पैदा हुआ था, जिस ज़माने में, उस ज़माने में लैट्रिन वैट्रिन होती नहीं थी। हम लोग को नाली किनारे बैठा दिया जाता था, नंग धड़ंग नाली किनारे हम लोग बैठ जाते थे। मतलब जब थोड़ी सी जैसे तीन चार साल की उम्र थी, गिर गुरा ना जाए, चल फिर लेते थे, तब बैठा दिए जाते थे, है ना? और हम लोग बाहर ही लैट्रिन करते थे। अभी भी गाँव में बहुत बन गया है, लेकिन तब भी लोग बाग जो पुराने हैं उनको लैट्रिन रास नहीं आता, वो जो है खेतों में जाते हैं। तो वैसे हम लोग को नाली किनारे बैठा दिया था या कहीं पर बैठा दिया जाता था, वहाँ हम लोग अपना नित्य कर्म करते थे। बचपन की बात है कि मैं इस लाइन में आया क्यों, ये बहुत पहले से शायद भगवान ने लिख दिया था कि जब मैं गर्भ में था तो माँ ने फ़ोटो, मतलब माँ ने सपना रात में देखा कि बहुत से साधु संन्यासी जो हैं हाथी पर चले जा रहे हैं और बहुत नागा साधु संन्यासी थे, हाथी में चले जा रहे हैं। उसके पीछे पीछे बड़े बड़े देवी देवताओं की मूर्तियाँ थी, बहुत भीड़ थी। तो ऐसा सपना उन्होंने सुबह देखा, उनकी नींद खुल गई। उनके मन में खटका हो गया कि क्या मेरा बेटा जो पैदा होगा वो संन्यासी तो नहीं होगा। खैर, मैं धीरे धीरे बड़ा होता गया, मुझको इसी तरफ से रुझान होता था। तो जब मैं लैट्रिन करने, मतलब वही एज होगी चार साल पाँच साल के बीच में होगी, मतलब अबोध था, कुछ जानता नहीं था। और उस समय पढ़ाई लिखाई इतनी जल्दी शुरू नहीं होती थी। जब क्या कहते हैं, हम लोग सिक्स क्लास में एकदम डायरेक्ट एडमिशन लेते थे और हिंदी मीडियम होता था या बांग्ला मीडियम होता था, है ना। हम तो खैर यूपी में आ गए थे तो हिंदी मीडियम से छोटा बड़ा छोटी बड़ी। जब हम लोग सात आठ साल के होते थे तब सीखते थे। तो जब मैं चार साल का था करीब, हाँ इतना ही होगा, तो मैं लैट्रिन कर रहा था। तो मेरे पास पहाड़ी इलाका था, क्योंकि फादर का सब ट्रांसफ़र होता रहता था ना, स्टेशन मास्टर थे वो। पहाड़ी इलाका, घनघोर जंगल इलाका, जंगली इलाका था। तो मदर ने हमको बैठा दिया वहाँ पर लैट्रिन करने। जब मैं लैट्रिन करके आया तो मेरे पास दो बड़े बड़े से काले बिच्छू, पहाड़ी बिच्छू, वो मेरे पैर के पास थे। वो मैं तो जानता नहीं तो बिच्छू क्या होता है, डंक क्या होता है, मारता क्या है, मारता नहीं, ये सब कुछ नहीं जानता था। भाग्यवश कहो कि मैंने उसके डंक से पकड़ लिया और दोनों बिच्छुओं को दोनों हाथों से उठा के घर में लेकर चला आया। मेरी माँ ने दरवाज़ा खोला और देखा कि जो है, अरे बेटे के हाथ में दो दो बिच्छू, अरे भैया उन्होंने किसी तरह से उसे छुड़ाया, फिर उसको मार दिया, फेंक दिया, मैं नहीं जानता, लेकिन वो बुरी तरह से डर गई। उनको अपना सपना याद आने लगा कि छोटी उम्र का बच्चा दो दो बिच्छू काले काले बड़े बड़े और ज़िंदा जात का, मतलब मचल भी रहे हैं हाथ में, और बेटे को कुछ भी नहीं हुआ। तो खैर उसके बाद धीरे धीरे मेरी पढ़ाई लिखाई हो गई। हाई स्कूल हाई स्कूल आने में जो है क्या कहते हैं, फिर इसी तंत्र वंत्र में रुझान हो गया। खैर उसके बाद मुझको सरकारी नौकरी मिली। तो फिर जो है सरकारी नौकरी पा गया। मिडिल कॉलेज में अच्छी पोस्ट पर मैं गया नौकरी करने। तो जो है क्या कहते हैं, आप लोग तो जानते ही हैं कि इस भारतवर्ष में बंगालियों की बड़ी दुर्दशा है। सचमुच का बात कर रहा हूँ कि जो है यूपी में बंगालियों को हे दृष्टि से देखा जाता था। पता नहीं अब देखा था कि नहीं, पहले तो देखा था। कहते थे हम लोग को, हमारे दोस्त लोग कहते थे कि तुम लोग टर्रो का अचार खाते हो। मैंने एक दिन पूछा टर्रो का अचार क्या होता? कहते मेढक का अचार। फिर कुछ लोग कहने लगे कि जो है इन लोग जो है क्या कहते हैं इतने गरीब होते हैं कि मछली जो है क्या कहते हैं, मछली को पानी में डुबो के रखते हैं और उसी का ही जो है पानी का ही वो बना के सब्जी और खाते हैं तीन चार दिन, है ना। और फिर जो है और कहते हैं कि वहाँ वेस्ट बंगाल में इतनी कम तनख्वाह थी कि जो ऑफिस जाते थे तो वो एक कोट पहने होते थे, गर्मी सर्दी कभी भी, और उसके नीचे एक कॉलर रखते थे, कमीज़ नहीं होती थी, या कोट को बंद रखते थे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं भ्रांतियाँ फैलती चली गई। हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि बहुत ही बंगालियों की दुर्दशा है। हम लोग बंगाली पता नहीं क्यों ये जो मदारी वदारी जादूगर इन लोग सब अपने नाम के आगे बंगाली क्यों रखते हैं। मैंने तो बहुत सारे विज्ञापन देखे हैं ऑटो ऑटो में लगे हुए, बंगाली खान बाबा, आप यहाँ पर फ़ोन करिए, आपको हर चौबीस घंटे के अंदर सब चीज़ हो जाएगा, वशीकरण से लेके सब, मारण मोहन बसीने उस। मैं ये सोचता हूँ कि क्या बंगालियों को इतनी हे दृष्टि से क्यों देखते हैं, सभी जगह बंगालियों के नाम। खैर मैं मैं अपने लिए बता रहा हूँ, मैं बंगाली था तो लोग बस समझते थे हर बंगाली को सांप पकड़ना आता है।
खैर, सांप तो क्या, मुझको तो खैर डर ही नहीं लगता किसी चीज़ से, चाहे सांप हो चाहे भूत हो और चाहे पिशाच हो चाहे कोई भी हो। तो मैं जहाँ काम करता था वहाँ के जो है वहाँ पर बिज्जुओं ने बहुत उपद्रव मचाया था। कल मैंने मुरली मुरली हौसला वाले मुरली, ऐसे मुरली हौसला जो सांप पकड़ते हैं, उनका मैंने वीडियो देखा कि उन्होंने एक Civet cat पकड़ा था। तो मैंने कहा था अरे तो ये तो मैंने ही पकड़ा था, चलो सबसे परिचय करा दें Civet कैट का कैट का। तो Civet cat जो है हमारे डिपार्टमेंट में बहुत उपद्रव मचाते थे। मेरे डिपार्टमेंट में मनुष्यों के जो है मतलब सब अंग कट के जांच के लिए आते थे और जैसे उनका सब हो जाता था रख दिए जाते थे, तो वो जो आके उनको खाते थे, खा जाते थे। तो ऐसा बहुत ही उपद्रव होने लगा। तो एक दिन हमारे हेड साहब ने देखा कि चार चार Civet cat बिज्जू बड़े भयंकर और किसी चीज़ को लेके आपस में लड़ रहे हैं, बुरी तरह से आवाज़ कर रहे हैं। उनकी देख के तो रूह फना हो गई। मैं नाम नहीं लूँगा कहाँ पर मैं काम करता था, मेरे हेड कौन थे। तो उन्होंने तुरंत शायद उनके दिमाग में आया कि बंगाली है, ये ज़रूर पकड़ लेगा, तो मुझको कहा। तो अब तो मैंने ज़िंदगी में Civet cat देखा ही नहीं था, पकड़ता क्या। Civet cat ये एक जंगली जानवर होता है, बिल्ली के आकार का होता है, पूंछ बड़ी लंबी सी मोटी सी होती है, आंखें बड़ी चमकीली होती है, मुंह जरा सा छोटा होता है लेकिन चोंच जैसा मुंह निकला होता है। उसके पंजे बहुत भयानक होते हैं, बड़े बड़े नाखून होते हैं, दांत बहुत भयानक होता है। इसका मुख्य काम होता है कि सड़े गले मुर्दों को खाना, मुर्दों का मांस, सड़े गले मुर्दों का खाना। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि ये बिज्जू जो होता है, जैसे कोई लाश दफनाई जाती है तो बिज्जू कबर खोद के मुर्दों को निकालता है, कोई टांग में कोई जो होती है नस होती है उसको दबा देते हैं, बिज्जू जो है उसको जब जब चलता घसीटता हो तो उसके साथ साथ वो भी बॉडी चलने लगती है। और क्या है क्या नहीं मैं नहीं जानता, लेकिन अब चार चार बिज्जू। तो मैंने कहा कि सर मैंने पकड़ा तो नहीं है कभी, ना देखा है, आप कह रहे हैं तो करना पड़ेगा ही, मरता क्या ना करता भैया। नौकरी उस समय कच्ची थी, है ना। और जो है खैर मैंने जो है एक पिंजरा मंगवाया बहुत बड़ा सा। हमारे यहाँ एनिमल हाउस भी था जिसमें मैंने रैबिट और चूहे और अन्य जानवर रखे जाते हैं, उन पर एक्सपेरिमेंट होता था।
रिसर्च होती थी। तो हमने एक खाली पिंजरा मंगवाया और बहुत मोटे से दस्ताने जैसे लिए और एक बड़ा सा बोरा लिया, अपने साथ दो तीन लोगों को लिया। हमने कहा, इस कमरे से निकलना नहीं चाहिए ये, निकला तो वे पकड़ में नहीं आएगा। और चार लोग थे, उनको मैंने देखा सब जूते वूते पहने मोटे मोटे पैंट पहने। मैंने कहा, ठीक, मैं भी जूता ही पहने था। मैंने क्योंकि टांग पर हमला ज़रूर करेगा, क्योंकि उसका कद जो है हमारे एड़ी के बराबर तो होता ही होगा, एड़ी से ज़रा सा ऊपर। और दांत बड़े भयंकर, और अच्छा काट भी ले तो समझिए कि वो सब मांसाहारी जीव हैं, सड़े गले खाने वाले, तो वायरस बैक्टीरिया तो उनके मुँह में लगा ही रहता होगा। इन्फेक्शन फैलने का हंड्रेड परसेंट चांस है यदि काट लिया तो। बड़ी मुश्किल से जैसे मुरली वाला हौसला जी ने कल पकड़ा था, उसी तरह से मैंने भी बड़ी मुश्किल से एक पकड़ा, उसको पिंजड़े में डाला, दो पकड़ा, पिंजड़े में तीन पकड़ा, चे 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 इतनी ज़ोर ज़ोर से बुरी तरह से आवाज़ कर रहे थे। फिर उनको पिंजड़े में रखा। फिर मैंने कहा, सर आप क्या करना है इसको? कहते हैं, इसको जो है जंगल में छोड़िए, छोड़ाइएगा। तो हमने कहा, हमने सोचा कि मेरे बड़े भाई ने उस समय एक बहुत बढ़िया इंग्लिश मीडियम, उस ज़माने में एक इंग्लिश मीडियम स्कूल खोला था, बहुत ही खूबसूरत, बहुत पैसे लगाए थे उसमें। और नया नया स्कूल शुरू हुआ था, तो मैंने सोचा कि बच्चों को देखने के लिए ये उनके स्कूल में पहुंचा दूँ। तो मैंने रिक्शा किया, पिंजड़े को लादा, पिंजड़े को जो है उसको ढक दिया बोरी से कि सब भीड़ ना लगा लें देखने के लिए, और सीधे उस स्कूल में पहुंचा। वहाँ जाके बड़े भाई से मिला और उनको कहा कि ये रख लीजिए, बच्चों को दिखाइएगा, फिर मैं मौका निकाल कर उसको जंगल में छोड़ दूँगा। तो उनका स्कूल कुकरेल के जंगल के पास था। तो उन्होंने कहा आज भर रख लीजिए। अच्छा, मुझको ये नहीं मालूम था कि यहाँ किसी को मैंने पकड़ा है तो उसको खाना पानी भी देना ज़रूरी होता है कि नहीं, लेकिन मैं तो वो भूल ही गया, मतलब नक्शेबाजी में कि हाँ मेरे हेड ने काम किया, मैंने सफलतापूर्वक कर लिया। और सीवेट कैट को मैंने रख के मैं चला आया ऑफिस में। हेड साहब ने हमको सिर्फ धन्यवाद कहा, मेरी पीठ थपथपाई, कहते हैं आप बहुत बहादुर हैं, चार पकड़ा है, है ना। तो मैंने कहा सर मैंने कभी पकड़ा नहीं था, लेकिन पता नहीं क्यों आपने मुझको मतलब उत्साहित किया, तो मैंने जो है आपके भरोसे पर ही मैंने इसको पकड़ लिया। अब भाई वो जो है सीवेट कैट मैंने पकड़ के पिंजड़े में और स्कूल में रख दिया। फिर मैं चला आया ऑफिस, ऑफिस में ये सब हुआ। उसके बाद फिर दूसरे दिन जब मैं पहुंचा तो देखा चार में से सिर्फ दो ही पिंजड़े में हैं और दो के जो है छत बिछत लाश उसी पिंजड़े में। इसका मतलब माँ बाप ने अपने ही बच्चों को खा लिया मार के। इतने भूखे तो थे ही, मेरी गलती थी कि मैंने जो है खाना नहीं दिया था उन्हें, अरे मांस वांस खरीद के डाल देता पिंजड़े में, खा लेते।
और भैया वो जो है खा गए। फिर भैया मेरे भाई ने मुझको हड़काया, डांटा कि, कि यहाँ गंदगी फैल रही ले जाओ उसको। फिर मैंने रिक्शे पर लादा, मैं कुकरेल के जंगल में जाके उसको छोड़ दिया कि जाओ भैया। और जो है ये जो होता है ना Civet cat का, ये होता है कि इसको शायद हमारे यूपी में तो बिज्जू कहते हैं। कल मैंने सुना उसको उदबिलाव भी कहा था। उदबिलाव दूसरी तरीके होता है, वो तो उसमें नदियों में रहता है, तालाबों में रहता है, मछली खाता है। लेकिन ये तो मतलब शायद पानी वानी में नहीं रहते, ये इधर मतलब जंगलों में बिल्कुल अंदर कहीं खो हो, खंदरा हो या कोई मिट्टी का वो हो, टीला हो, उसी में बिल बना के रहते हैं ये। तो Civet cat जो होता है ये बहुत ही नरभक्षी होता है, ये सड़े गले मांस खाता है। और इसका सब काम ही यही है कि जो है, और ये खाते समय इतनी भयंकर रूप से लड़ते, इतनी भयंकर आवाज़ें निकलते हैं कि बड़े से बड़े से दिल गुर्दे वाला आदमी भी कांप जाए। आप लोग जंगलों में जब कोई जाते नहीं, देखते हैं कि वो हॉरर वो बना रहे हैं, ब्लॉग बना रहे हैं, जंगलों में से आवाज़ आती है, तो यही आवाज़ Civet cat की ही होती है। वो आपस में जब भाई बहन हो, जब माँ बाप हो या कोई भी हो, वो कोई भी शिकार होता है, मुर्दा पा जाते हैं तो बस समझो उसको खाने के लिए आपस में बहुत भयंकर रूप से आवाज़ करके लड़ते हैं, जो उनकी आवाज़ दूर दूर तक सुनाई पड़ती है। इतने भयंकर होते हैं कि बड़े से बड़ा जानवर भी इनको आक्रमण नहीं करता। और फुर्तीले भी बहुत होते हैं, तुरंत कोई मतलब डरने की उसके बाद तक ये भाग के अपने बिलों में छुप जाते हैं। तो ये Civet cat मैं आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ जो मैंने गूगल इमेज से लिया है। उस ज़माने में तो खैर <laughs> फ़ोन ही नहीं था और कैमरा तो बड़ी दुर्लभ चीज़ थी, बहुत यदा कदा लोगों के पास होती थी, इसलिए उसका उस समय का फ़ोटो तो मेरे पास नहीं है। लेकिन हाँ, अब मैंने गूगल इमेज से लिया है, वो फ़ोटो देखिए। और इस तरह से ये बहादुरी वाला काम किया। इसके अलावा मैं एक बहुत बड़ा सा सांप अपने घर में भी पकड़ चुका हूँ, बहुत बड़ा सा सांप, काला बिल्कुल भुजंग था, शायद वो कोबरा था या क्या था, बहुत बड़ा था, मतलब समझिए कम से कम तीन साढ़े तीन फुट लंबा था वो। उसको मैंने या मेरी वाइफ ने पकड़ा था। मैंने उसका मुंह पकड़ लिया किसी तरीके से, वो साला कमरे में घुसा जा रहा था। वाइफ ने पूंछ पकड़े रखा, फिर मैंने जो है कपड़ा कपड़े से उसका मुंह पकड़ा, उसको जंगल में जाके छोड़ दिया। अभी कुछ दिन पहले, दो महीना पहले, दो तीन महीना पहले एक सांप फिर मेरे घर की सीढ़ियों पर दिखा, उसको पकड़ा, लेकिन उसने मुझे काट लिया था। तो वाइफ ने तुरंत ही कुछ होम्योपैथी की दवा दी, जिससे मैं मुझको जहर का कोई असर नहीं हुआ। उसके बाद अभी तीन चार दिन पहले मेरे बेटे को दिखाई पड़ा, वो बेटा भी चिल्लाया खूब ज़ोर से, सांप सांप। मैं दौड़ के गया तो चश्मा लगाया नहीं, मुझको दिख ही नहीं रहा था। हाथ भर का सांप था, कुंडली मार के बैठा था सीढ़ियों पर। और बेटे ने जब शोर मचाया, वो किया तो पता नहीं कैसे उसको क्या आवाज़ हुई, क्या हुई, वो डर के मारे उतरा और छुप गया। बताया तो फिर बड़ी मुश्किल से पकड़ा उसको। मेरी वाइफ ने जो है कहा कि ये है, इसका पूंछ पकड़ो। पूंछ पकड़ा, एक कपड़े से मैंने जो है उसको, साल ने उसने भी उसने भी मुझे काट लिया। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं तुमको मारूँगा नहीं, काटो पीटो कुछ भी करो। मैं फिर उसको जंगल में छोड़ आया। अब इसको समझ के ये ना समझे कि भाई, और एक तो एक दिन मैं ऑफिस से घर आ रहा था तो देखा जो है रास्ते में बहुत भीड़ लगी थी। तो मैंने कहा क्या हुआ, तो देखा एक ईंटें बहुत सारी लगी थी, तो वहाँ पर छोटा सा एक, तो मैंने कहा हुआ क्या, कहते सांप बैठा हुआ। तो मैंने कहा आप लोग भीड़ क्यों लगे, कहें ये निकले तो हम लोग मार दें। हमने कहा बदतमीज हो क्या, इसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा, बेचारा चुपचाप डर के मारे बैठा, उसको तुम मारोगे। तो कहते हैं आप ही कुछ करो, बहुत बहादुर बन रहे हो। तो हमने कहा ठीक है। मैंने उसको कोंच कांच के बाहर निकाला और उसको जैसे नीचे ज़मीन पर गिरा, रेंगता हुआ वो बेवकूफ़ बजाय जंगलों में घुसने के लिए या कहीं पर घुसने के लिए वो बीच सड़क पे आ गया। तो मैंने कहा ये मेरे लिए अच्छा हुआ। मैंने तुरंत ही वहाँ से एक डंडी उठाई, ये भाग्यवश डंडी मोटी थी, बढ़िया थी, उसको उठाई और किसी तरह से मैंने उसके पूँछ पूँछ को पकड़ा और डंडी से उसके सर के ऊपर पकड़ के और फिर एक हाथ से उसका सर पकड़ा, एक हाथ से पूँछ पकड़ा और समझिए तमाशा हो गया। <laughs> मेरे पीछे पीछे सौ पचास की झुंड और बच्चे का झुंड और सांप पकड़े हैं, सांप पकड़े हैं, और मैं सीना तान के नक्शे से चलता हुआ जाके जंगल में उसको जाके छोड़ दिया। नंगे हाथों से सांप पकड़ा और वो भी साला कम से कम ढाई फुट का सांप होगा और मोटा ताज़ा और भयंकर विषैला भी था, क्योंकि शायद काला काला था, फन वाला था, कोबरा ही होगा, जो उसमें वैसे होते हैं नहीं निशान बने होते नहीं, वैसे वाला कोबरा था। तो ये काम जो है मैं जाने अनजाने में कर गया, लेकिन वही अब मैं देखता हूँ कि हाँ यदि काट ले तो समझिए मौत ही है और कुछ नहीं। एक वो भी पकड़ा था बिस्खोपड़ा, जैसे कहते हैं, कहते हैं थूकते हैं तो सर फट जाता है। बिस्खोपड़ा वो जो है रोज़ मेरे घर में जो है नाले में घुस जाता था और दिन के समय, ठंडा के समय सूर्य की गर्मी लेता रहता था, उसको भी मैंने पकड़ा। तो मैं जंगली जानवरों से बहुत ही वो हूँ, प्रेमी हूँ और मैं कभी भी किसी को जो है क्या कहते हैं नुकसान नहीं पहुँचाता हूँ। तो जो है क्या कहते हैं, क्योंकि जब मैंने घर बनाया था चारों तरफ जंगल ही जंगल था, मेरा ही बस हम लोग दो ही तीन घर थे, बाकी चारों तरफ जंगल था, उसमें मैंने घर बनवाया था। अब तो खैर चारों तरफ आबादी हो गई, वो जंगली जानवर दिखते नहीं हैं, लेकिन मैं इन जंगली जानवरों से बहुत ही वो हुआ। फिर शमशान जाता था वहाँ तो हर तरह के जानवरों को देखा, हर तरह का वो क्या शमशान, कब्रिस्तान और टूटे फूटे खंडहर, सब जगह मुँह मारता रहता था।
अभी तो आपको मैंने बताया कि छत्तीसगढ़ का पूरा मैं वो कर आपको वीडियो दे रहा हूँ। उसके बाद और भी जो भी जगह मैं बहुत घूमो, बहुत घुमक्कड़ था। मतलब समझिए कि क्या कहते हैं, जब मेरी नौकरी मिली तो हमारी आधी ज़्यादा तनख्वाह तो इसे घुमक्कड़ी में निकल जाती थी। और मैं खूब घूमता था। बद्रीनाथ, केदारनाथ, ये चारों धाम तो छः छः बार हो आया हूँ। उसके अलावा इंडिया के कोने कोने में गया हूँ। बस गया कहाँ नहीं, लद्दाख, सिक्किम, इन सब नहीं गया, बाकी तो सब जगह घूम आया हूँ। आशा करता हूँ ये Civet cat मैंने जो पकड़ा, मेरा जो अपना वो था, वो आपको पसंद आएगा। अरे भैया कुछ तो शर्म करो, आप लोग देखते ही नहीं मेरे वीडियो। क्या मेरे मौला मुझको क्या बिल्कुल वो कर दोगे, पागल कर दोगे क्या? मेरा पहला पेमेंट आज तक नहीं है, पहला पेमेंट तो करवा दो। पहला पेमेंट जब सौ डॉलर को हो जाएगा तभी तो पहला पेमेंट होगा। और अभी सौ डॉलर पहुंचने में लगता है कि तब तक मैं राम राम सत्य है, सत्य बोलो मुक्त है हो जाऊंगा, है ना। इसलिए मेरा पहला पेमेंट जल्दी जल्दी करवा दो। मतलब व्यूज़ बढ़ाओगे, सब सब्सक्राइब जल्दी जल्दी बढ़ाओगे, और जितने सब्सक्राइबर होंगे देखेंगे, व्यूज़ बढ़ेंगे तो मेरे पैसे ही बढ़ते रहेंगे। और सौ डॉलर जैसे कंप्लीट पहला पेमेंट आ जाए, मैं भगवान को धन्यवाद दूं कि हाँ मैं जो मेहनत कर रहा हूँ उसके पैसे आ गए। पहला पेमेंट मतलब जानते हैं इंडियन रुपीज़ में साढ़े सात या आठ हज़ार रुपया। <laughs> ये है जहाँ लोग बाग इस समय फेक वीडियो बना के, ब्लॉग बना बना के लाखों कमा रहे हैं, वहाँ जो है मैं आठ हज़ार रुपये के लिए सन चौदह से मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन आज तक मेरे हाथ में नहीं आया। इससे ज़्यादा पैसे मेरे खर्चे हो गए होंगे वीडियो बनाने में। अच्छा, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। भगवान आप सबकी इच्छाएं पूरी करे। अब ये मार्गशीर्ष का महीना है, शुक्ल पक्ष है, बहुत अच्छे महीना है। चाहे तो इसमें कोई आप लोग जो है कर सकते हैं अनुष्ठान वगैरह। मेरे इतने वीडियो हैं, देख के कोई अनुष्ठान करिए। कोई हेल्प की ज़रूरत हो मुझे फ़ोन करके पूछ लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।